हेई गाइस दस जियार एंड यू आर वाचिंग माई चैनल आपसे लाइव तो आज में खेले वाले हो आर्क सर्वाइवल एंड आज इस गेम के अंदर मैं करने वाले हो लेवल अप एक मिट यहां पे मेरी स्टोन पिक क्यों नहीं दिखा रहा है ओके तो मैंने अभी अभी ज प्रश्किल हो जाता है उपर से यहां वहां से डाइनोसर्स भी आ जाते है तो मैं सोच रही हो कि आज मैं स्लिपिंग बैग भी बना ही लिए लेकिन उससे पहले मुझे वुड कलेक करना है क्योंकि उससे मुझे बैस बनाना पड़ेगा इस गेम में बेस बनाना बहुत ज़ जाएगी और आपको फिर से सब कुछ फिर से बनाना पड़ेगा उससे अच्छा है कि आप चोड़ा सा बेस बना लो एंड अपनी ज्यादा तर चीज़े लाइक फूड एंड स्टोन पिक वगरा या फिर वूड जो भी है वह उस बेस के अंदर रग दो ता कि अगर आपको मार भी दे और आपको रिस्पॉन होना पड़े तो भी आपकी ज्यादा तर चीज़े आपके पास ही रहे तो इसी वज़े से मैं फटा फट से वुड कलेक कर लेती हूं उसके बाद में चोड़ा सा बेस बनाने के लिए मैंने बहुत ज्यादा सही लोकेशन देख रखी है व मुझे अपने का फटी है मतलब के साइसा दे ले न चाहिए वरना में अपना केंक फटी रहे जाओ टीक तो यह मैं drives लिए अपने केंफ रखी लोकेशन वो सामने जो डो पथर है उसकी बीच मेरा कैंफायर आई थिंक मुझे जंगल में जाने से पहले एक और वेपन क्राफ्ट कर लेना चाहिए क्योंकि अगर मेरी स्टोन पे टूट गई वूड काटते काटते तो मुझे एक और वेपन की जरुवत पड़ेगी क्योंकि अगर डाइनोसौर उस टाइब मेरे पीछे पड़ गया तो मे करने के लिए मुझे ुटो को फाइंड करना होगा और उसे किल करना होगा तो चल जल्डी से जाके मैं डोडो को ढूनती हो और यहां वहां कहीं पे तो मिल जाएगा क्योंकि मैं उसे बहुत बार देखा है यहीं समुंदर किनार ही होता है यहां पर छोटे-खोटे डाइनो पड़ेगा हम सौरी यार पूरी गेम के अंदर यह डोडो ही होगा जो किसी के ऊपर अटैक नहीं करता होगा लें फिर भी फिर भी इसी के ऊपर सबसे पहले अटक करवाना है क्यों यार मतलब इतना दो क्यूट है यह अब इसको मार दिया तो इसके अंदर से रहा मीट और इस के ऊपर और वहां जाकि इस रहा मीट को कुप करनी के लिए रख देना है तो यह सामने पत्तर दिख रहा है उसी के पीछे मेरा केम फायर है तो वहां पर जाके कर आँकर इस मीट को रोस्ट होने के लिए यानि के राख देती हूं ओक्के तो मैं पहूँच गीए अपने लो तो पहले आग बजा देते हैं इसको टेक कर लेते हैं और अब मुझे चलना चाहिए सीधा डोडो को डूनने के लिए क्योंकि अभी मुझे स्लीपिंग बैग भी बनाना है और उसके लिए मुझे बहुत सारी हाइड चीह होगी और उसके लिए मुझे डोडो को मारना पड़े क्योंकि और कोई दूसरा एनिमल यहां पर है नहीं जिसे मैं मार सको एजिली क्योंकि डाइनोसार्स को मानना अभी मेरे लिए पॉसिबल नहीं है तो फटा-फट से मैं चलके डोडो को डून लेती हूं तो यहां पर तो कहीं दिखाए ही दे रहे तो मुझे और थोड़ा सा निकलना होगा अधरवाइस कोई डाइनोसार मेरे पीछे पड़ जाएगा अब तो मुझे आवाज भी सुनाई दे रही है अब तो मैं गई दे यहांपर मुझे कहीं दिख भी नहीं रहा है है ठीक है और यहींद क्या दुष्मन है यार बस एक बार एक बार मुझे लेवल अप कर लперने दे उसके बाद मैं तुझे दिखाऊंगी अभि तो मुझे फटा-फट वहां में चाहिए दो कि कहां पर मैं मरी हूँ और फिलाल मैं कहां पर हूँ तो मुझे फटा-फट से रासा देख लेना है और यहां से निकलना है तो जो यह खत्री वाला निशान है वहां पर मुझे पहुचना है यह वाला तो अभी मैं मैं मैप ओपन रखके मुझे जाना पड़े का मुझे ऐसा सब्सक्राइब जाती है उसे डूदना है ऊकि वो रही सामने जो ग्रीन लाइट लिक्रिए ठिक हraw independent पहले मुझे नहीं पता था कि वह किसी चीज कि है लेकिन जहां पर भी हम लोग मर जाते हैं वह पर ग्रीन लाइट बनती है और यह उसी बात का सिंबल है जहां कि अपना सामान फिर से लूटना होता है लिकिकिसमें पर जो डाइन। सौर ह покупाइब तो इसमें भी बहुत भाफ कर खत्रा में लेकिन इसमान पुल की है। मैंने सारा सामान हैंए चुछा रहता पहुषिए है। किनारे पहुच गई और उपर ही ऊपर ही फैंटम है यार कितना खराब नसीब है मेरा ओके तुम्हें दूसरी साइट से जाने की कोशिश करती हूं I hope कि वहां पर कुछ ना हो मुझे असा लगता है कि पानी वाला रास्ता ज्यादा सेफ रहेगा क्योंकि यहां पर कोई डाइन सकते हैं यह मुझे पता है तो मैं फटा-फट से बाहर निकल गई एंड अभी मुझे वापस से उस ग्रीन लाइट को फॉलो करना है ओ-ओ-ओ-ओ यहां पे भी डाइनोसार अभी मुझे दूसरी साइट से जाना होगा ओके तो यहां से मैं चलती हूं एंड यह क्या है डोड चल भाई जल्दी ओके हो गया तो अभी चलते हैं वापस से हमारी ग्रीन लाइट की तरफ और मुझे नहीं पता कि इस कीम के अंदर कितने टाइम तक सामान जो है वह अवेलेबल रहता है तो मुझे जल से जल पहुशने की कोशिश करनी पड़ेगी और यहां पे यह डेखो यह तो मेरे लिए सेफ है और कोई डैनोसार भी नहीं दिख रहा है तो मैं फटाफट से निकल लेती हूं कि यार यह पानी के अंदर स्पीड बहुत कम हो जाती है मुझे अभी स्पीड के लिए लेवल अप करना पड़ेगा ऐसा मुझे लग रहा है तो फटाफट भाग के जाती हूं अभी कितनी दूर है यार मुझे समझ नहीं आ रहा है मतलब पास ही दिख रही थी कोई बात नहीं यहां तक पहुंची है तो आगे भी पहुंची जाएंगे तो फटाफट से चलते हैं एंड इसी तरफ थी न अभी तो ग्रीन लेट दिखना भी बंद हो गई है यह पाड़ वाला रास्ता जो गया कि यहां पर डाइनसार ना हो तो ही अच्छा है ओके हम जस्त थोड़ा ही दूर है तो अभी फटाफट से चलके पहुंच जाएंगे और यहां से वापस से ग्रीन लाइट दिखनी पी शूरू हो जाएगे ऐसा मुझे लग रहा है बस यह यहां पर डाइनसार ना मिलए क्या कहीं आसपास दिखनी रहा है ओके घ्रीन लाइट मिल गई और यह मैं चलते जाएंगे और यहां पर कोई डाइनसार भी नहीं है बहुती अच्छी किसमत है इस बार मेरी पर यहां पर ना जब भी मैं ऐसा कुछ सोचते हुँ कि अच्छा यहां पे डाइनोसावार का अंड़ा है मतलब यहां पर और सिंबल भी आगाया जल्दी से जल्दी करेक्र करकर मुझे डाग मुझे भागना अब बश्क्री अलगी फटा फट से मुझे सारह सामन उठा लेन और देम लिल ख से निकलना है बाग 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 कैसे भी करें कि मुझे सिचुएशन से बाहर निकलना होगा और यहां पर डाइनोसार फिलहाल नहीं दिख रहे हैं लेकिन उनके एरिया में ओके सामने ही खड़ा है भाग वो के इधर भी है कौन सी साइड जाओ यार सबी तरफ डाइनोसार दिख रहे हैं मुझे जल्दी से जल्दी न कर लिया है लेकिन फिर भी थोड़ा और दूर चली जाती हूं वरना पता नहीं कहां से आटप कीगा और फिर से मार देगा उससे अच्छा है कि मैं थोड़ा सा और ज्यादा दूर चले जाओं और मुझे कोई सेफ जगा डूनी होगी जहां पर मैं बेस बना सकूं तो आज क के लिए सिर्फ इतना ही मैं मिलूंगी आपको एक और नहीं वीडियो में तब तक लिए थैंक्स फॉर वाचिंग